हाले अबरिवान दिस व्तियामंकर एर अफोम बेकर फ्रम प्रियाज मैजिकल किचन आज मैं आपके साथ शेयर कर रहे हूँ कि किस तरह से आप कमर्शील प्रिमिक्स यूज़ करके घर में ही स्पाँज बना सकते हूँ बहुत इसी तरीके से तो यहां पर जो मैं pre-mix use कर रहे हूँ यह Pryas Magical Kitchen का प्रिमिक्स है जिसके मैं वर्क्षब लेती हूँ प्रोफेशनल pre-mixes है तो वही आज मैंने लिया है तो यहां पर जो है आपको अगर वन कीजी का स्पॉंज बनाना है तो आपको यहाँ पे 330 ग्राम आपको लेना है प्रिमिक्स यहाँ पे मैंने चॉकलेट प्रिमिक्स लिया है 330 ग्राम देन आपको लेना है पानी यहाँ पे 140 ग्राम हमें लेना है पानी देन आपको लेना है 18 ग्राम मिन्स 18 ग्राम ओल से तीन चीज़े हमें यहाँ पे यूज कर लगेगा और अगर आप 2 sponge बनाना चाहते हो तो यहाँ इसे की में तो यहाँ पर मेरे पास 5 आen है जिसमें में 0.05 kg के साथ मेनजी 2 sponge बनाऊंगर अगर आपकह गेजे का लिखाशच के का केक बनाना न islike तो आप यहाँ पे 6 इंच अगर भी मॉड ले सकते हो या थिर आप यहाँ पे 5 इंच का भी मॉड ले सकते हो तो चलो हम Start करते हैं स्टार्ट करने से पहले सबसे पहले हमें बटर पेपर किस तरह से लगाना है तो जस्ट हमें यहां पर ले लिए पर आप चाहो तो बटर पेपर भी ले सकते हो मैंने यहां पर 5 इंच की मॉल्ड में हमें बटर पर लगाना है तो जस्ट मैंने इस तरह से कट कर लिया है यहां अब क्या करोंगी यहांपे दे जखिए इस तरह से हमें पार्श्में पेपर को कट करना है यह पर एक साइड में रख दिया साइट से हमें कट कर लेना है एक साइड से मैंने इस तरह से कट कर दिया है अब मैं क्या करूंगी इसी को मैं फोल्ड करूंगी इसको हमें इस तरह से एक फोल्ड कर लेना है दिन हमें सेकंड फोल्ड कर लेनी है यह सेकंड फोल्ड हो गया दिन यहां से एक औरनर है हमें इसकी थर्ड फोल्ड कर लेनी है इस तरह से और एक कौन जैसा बनाना है इसे यह यह लागें क्技 rif लेंगी था कही B मौल्ड का स्वाइब भुट तक करेंगे और मेजरमेंट लेना चैतल प्रके लेना है इसे इस तरह क्ट करेंगे देन्स प्रक्रिट पार्चमेंट पेपर है इस तरह से हमें राउंड शेप में मिल गया है इसे हम यहाँ पे प्लेस कर देंगे पार्चमेंट पेपर जब आप यूज करते हो तो ना कोई बटर या ना कोई घी ना कोई ऑईल से ग्रीज करने की बिल्कुल भी जरुरत नहीं होती है अगर आप अच्छ से इसके अंदर मैंने पर्शमेंट पेपर को प्लेस कर दिया है अब यहाँ पर एक इंपॉर्टन बार अगर आप मार्केट से कोई भी प्रिमिक्स लेते हों कोई भी प्रिमिक्स बाई करते हो जैसे नंडी ब्राइंड का है प्रिस्टीन का है गुड्रीज का है यह तो आप एक बार पैकेट की बैक सेड में में लिखा हुआ रहता है तो एक बार आप पढ़ लीजेगा प्रॉपर मेथड के साथ आप बना सकते हो तो यह इजी वे रहेगा तो जो भी वहाँ पे अगर आप वन केजी का पैकेट बाई करते हो मार्केट से तो वन केजी का पूर आप़ मार्केट से लाते हो और यह मेजर्मेंट से लेते हो तो भी चलेगा नौ इश्युटेह प्रॉपरली यहां पे जैया अगर आपको अगर आप केजी का केट बनाना है तो आपकाफ केजी का अप क्यिंस यहां केग अगर को को निःक्ड कर्णे काशन सिर्काल्राव क आपका approximate point चाहिए बाकी जो है filling और cream इसमें cover हो जाएगा तो यहाँ पे हम start करते हैं simple सी बात है अभी आपको क्या करना है सबसे पहले pre-mix लेना है pre-mix में add करना है normal water यहाँ पे ना कोई chilled water चाहिए ना गरम पानी चाहिए simple सा tap water हमें लेना है और यहाँ पे हमें चलाना है bitter अभी bitter को जो है high speed पे चलाना है जब तक यह अच्छा सा fluffy नहीं हो जाता है अगर आप सिर्फ mixing करके अगर बैटर बनाते हो means oil water and pre-mix लेकर अगर आप sponge बनाते हो तो उतना light नहीं बनता है जितना आप बीट करके sponge बनाते हो तो हमेशा यह method यूज कीजिए आपका sponge बहुत light बनेगा यहाँ पे मैंने पहले इस तरह से mix कर दिया है अब हम बीटर अंगी यह देखिए हमारा बैटर जो है अलका सा जो है एकदम लाइट हो गया है तो यह हमें कम से कम एक मिनट के लिए आपको बिटर जो है ताकि आपका बैटर जो है एकदम फलपी बने यहाँ पे हमें simply oil एड करना है फ्लेवर लेस ओईल लीजे मैंने यहाँ पे sun floor ओईल लिया है सिर्फ आपको यहाँ पे mustard oil नहीं लेना है ऐसा oil लेना है जिसमें से smell नहीं आए तो यहाँ पे अभी oil एड करने के बाद आपको बिटर एकदम लो स्पीड पे चलाना है just for 30 seconds तो यह देखे हमारा बैटर एकदम परफेक्ट बन गया है अब हम इसे दो पार्ट में डिवाइड करते हैं मैंने पूरा एक वन केजी का पूरा बैटर बनाया है बट मुझे इसे दो पार्ट में डिवाइड कर लेती हूँ तब तक मैं मेरे अवन को प्रिहिट करूंगी 160 डिग्री पे तो यहाँ पे देखे हमने 5 इंज के मॉल्ड में यहाँ पे बन कीजी का बैटर हाफ हाफ करके हमने डिवाइड कर दिया है अब हम इसे करेंगे बेग, बेग करने के लिए हमें 160 डिग्रे पे प्रिहिट करना है 10 मिनट के लिए, उसके बाद हम इसे बेग करेंगे for 25 to 27 मिनट के लिए तो यहाँ पे देखें, हमने अवन को on कर दिया, मेरा जो अवन है, यह ओल इन वन चारकॉल अवन है, LG का यहाँ पे यह है, कन्वेक्शन मोड, इसे हम कन्वेक्शन मोड कहते हैं, यहाँ पे हमें मोड सिलेक करने न है, यहाँ से, हमने मोड हमने कन्वेक्शन मोड चूज किया है, यहाँ पे हमें 16 star का बटन हमने प्रेज कर दिया, यहाँ पे 160 डिग्री सिलेक करना है, 160 डिग्री हमन जैसे ही प्रिहिट हो जाएगा यह मेरा अट्क है सो एल्जी का आल-इन-वन है जैसे यह प्रिहिट हो जाएगा वंशिक्स्टी डिग्री पर हमारा दोनों मॉल्ड इस साथ रखेंगे एल्जी का आवन है आल-इन-वन चार कोल ओवन यह है 32 लिटर का इसमें मैं एक साथ तीन मॉल्ट भी रख सकती हूँ सो मुझे सबसे अच्छा लगता है कि कन्वेक्शन मोड यूज करना इसलिए मैं 160 डिग्री पे हमेशा मेरे स्पॉंज में बेक करती हूँ चाहे वो जाये हम इसे करेंगे विफ तो सद्पाट पॉसुज पर करना ह्याई जी सबसे करेंगे 25 मिनट के लिए बेग करेंगे बीच में डॉर ओपन नहीं करना है 25-26 मिनट के डॉर अदर्वाइस आपका केग जो है जो है स्पॉंजर प्रॉपर्ली नहीं बेग होगा बेक होने के बाद आपको शो करती हूँ कि कैसे बना है प्रियाज मैजिकल किशन से बनाया हुआ प्रेमिक्स का स्पॉंज तो यहाँ पे देखें हमारे दोनों स्पॉंज जो है पर्फेक्ली बेक हो गया है अभी इसे demold कैसे करना है इससे पूरी तरीके से पहले ठंडा कीजे उसके बाद आपको इसे demold कीजे तो यहाँ पे देखे perfect हमारा sponge यहाँ पे Priyas Magical Kitchen का premix है उससे हमने बनाया है इतना soft है और यह जो premixes है आप खुद का brand बना के इसे sale भी कर सकते हो तो यहाँ पे कोई भी वर्क्शोप के अगर आपको जानकारी चाहिए ता आप मुझे वाट्सअप कर सकते हो और अगर आपको Priyas Magical Kitchen के वीडियोज अच्छे लगते हैं तो लाइक भी कीजे और Priyas Magical Kitchen को फॉलो कीजे थैंक्यू फॉर वाचिंग